हलो दोस्तो स्वागत है आपका टेग बार चानल में जहां आपको इलेक्ट्रिक वेकल के बारे में जानकारी मिलती है दोस्तो आज हम बात करने वाले है टाटा नेक्सोन एवी के बारे में नेक्सोन के सब वेरेंट्स के बारे में और नेक्सोन इवी के फिचर्स के बारे में तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तो टाटा नेक्षन एवी के तीन मॉडल्स है जो टाटा नेक्षन एवी एकसेम दूसरा टाटा नेक्षन एवी एकसेट प्लस और तीसरा मॉडल है टाटा नेक्षन एवी एकसेट प्लस लगजरी टाटा की तरफ से यह तीनो मॉडल्स शांदार इलेक्ट्रिक कार्स है एटटान पौन एवी के तीनों मॉडल्स एंटोमेटिक्ट्रांस्मेशन मोडं में ऐवलेबल किये गए है मतलब एक्सेलेशन टाइम की बात करे तो chooses time 9.9 शेकंड बताया गया है मतलब 0-100 km kepada 9.9 tipping मॉडल्सान टाइम है और एक्सेलॉमेटिक्स के लिए सेम है रेंज की बात करें तो Tata Nixon EV के रेंज 312 किलोमीटर फुली चार्ज होने पर बताई गई है जो कि भहुत शांदार है रेंज भी तीनो मॉडल्स के लिए सेम है बैटरी और चार्जिंग टाइम की बात करें तो Tata Nixon EV के तीनो मॉडल्स 32.2kWh आयोन पॉलीमर बैटरी पैक से ले से इस बैटरी का चार्जिंग समय 8.5 हवर बताया गया है मतलब 8.5 गंटे में बैटरी फुली चार्ज होगी दोस्तो NCAP रेटिंग जो निवकार असेस्मेंट प्रोग्राम रेटिंग होती है उनोंनों इन तीनों ही Tata Nixon EV के वेरेंट्स को 5 स्टार रेटिंग दी है 5 स्टार रेटिंग एक बेस रेटिंग जानी जाती है सब गाडियों के लिए इसकी बात करें तो दोस्तो Tata Nixon XM की प्राइट 14.9 लाख रूपीज है और Tata Nixon EV XZ Plus वेरेंट की प्राइट 16.30 लाख रूपीज बताई गई है और दोस्तो XZ Plus लगजरी वेरेंट की प्राइट 17.30 लाख रूपीज है मतलब XZ PLUS से 1,00,000 रूफे ज्यादा XZ PLUS Luxury के प्राइज है दोस्तो टाटा के इन तीनो ही वेरेंट्स में ज्यादा जर फिचर सेम ही है बस कुछ फिचर ज्यादा है XZ PLUS और XZ PLUS Luxury मॉडल में क्या फिचर्स अलग-अलग है इन तीनो ही मॉडल में वो आप हमारे Comparison के वीडियो में देख सकते है आपको उन वीडियो का लिंक description में मिल जाएगा आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना और चानल को सब्स्राइब करना Thank you